Hello everyone, this is C A Saurabh Singh Baghel and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि वाई Planning इज़ इम्पॉर्टेंट। ठीक है, Business Studies chapter number 4 class 12 CBSE के लिए ये वीडियो, ठीक है ना। इससे पहले के सारे वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे playlist में मिल जाएंगे या आई बटन आप चेक कीजिएगा, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, चैनल सब्सक्राइब कर लें और ये वीडियो आप अपने क्लासमेट्स के साथ ज़रूर शेयर करें। तो Planning क्यों ज़रूरी है, वाई Planning इज़ इंपॉर्टेंट। तो पहला इसमें पॉइंट जो है, Planning provides direction for action. देखो, Planning में सबसे पहले क्या किया जाता है, गोल्स को डिसाइड कर दिया जाता है। तो सारे काम उसी गोल्स के अकॉर्डिंग किए जाते हैं, मतलब by stating and goals and objectives clearly. मतलब जब आप टारगेट बता देंगे, Planning का मतलब क्या होता है, देखो Planning का मतलब होता है पहले से ही डिसाइड कर लेना कि क्या करना है। तो पहले से जब डिसाइड कर लिया तो हमें पता होता है कि क्या करना है, तो हमारा एक्शन भी उसी के अकॉर्डिंग होगा। तो Planning provides direction for action. जैसे आप मान लीजिए आप डिसाइड करते हैं कि आप 90% स्कोर करना चाहते हैं, तो आपके सारे एक्शंस भी क्या होंगे, इसी तरह के होंगे जिससे आपका ये 90% का ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाए। उसके बाद second point, Planning reduces risk of uncertainty. देखो, Planning फ्यूचर के लिए की जाती है और फ्यूचर को एंटिसिपेट करने की कोशिश की जाती है, मतलब फ्यूचर के बारे में हम प्लान बनाते हैं। अब देखो, फ्यूचर को 100% प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता, फ्यूचर को कंप्लीटली सर्टेनिटी के साथ प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता। फिर भी Planning क्या करता है, एलिमिनेट नहीं करता, Planning रिस्क को कम करता है, खत्म नहीं करता। Planning, देखो प्लान आपने किया, रिस्क कम हो जाएगी, लेकिन आप पूरी तरह से समाप्त नहीं कर सकते। तो by anticipating future events and making necessary provisions for it, अगर ऐसा होगा तो हम ऐसा करेंगे, ऐसा होगा तो हम ऐसा करेंगे, Planning में ऐसा सोचा जाता है, ठीक है। उसके बाद जैसे मान लीजिए यहां पर एक एग्जांपल दूं कि आपने Planning की थी कि हम क्लास करेंगे, ठीक है ना, आप फेस टू फेस क्लास में जाएंगे, तो आपने ये प्लान किया था, लेकिन कोरोना की वजह से लॉकडाउन है और लॉकडाउन की वजह से आपको ऑनलाइन क्लासेस अगर करनी पड़ रही हैं, तो ये क्या है, आप क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं सिचुएशन के हिसाब से। तो Planning से रिस्क ऑफ अनसर्टेनिटी कम हो जाती है। उसके बाद Planning reduces overlapping and wasteful activity. देखो, Planning में क्लियर कट बता दिया जाता है कि करना क्या है। जब ये बता दिया जाता है कि करना क्या है तो आपके दिमाग में कंफ्यूजन नहीं होता, और कंफ्यूजन नहीं होता है तो आप फालतू की एक्टिविटीज नहीं करते, मतलब आपको रास्ता पता है। देखो, मान लीजिए आपको कोई घर ढूंढना है या कहीं किसी शॉप पे जाना है, अगर आपको रास्ता ना पता हो तो आप घूम घूम के जाएंगे, कई बार राउंड लगाएंगे। लेकिन अगर आपको पता हो कि स्ट्रेट जाना है और वहीं पे आपको शॉप मिल जाएगी, तो आप बिना किसी कंफ्यूजन के वहां पर पहुंच जाएंगे। तो Planning gives clarity in thoughts and action. आपको पता होता है क्या करना है और कैसे करना है। उस And helps in avoiding confusion, कोई संदेह नहीं होता, मिसअंडरस्टैंडिंग ना, गलतफहमी नहीं होती, एंड मिनिमाइजिंग यूजलेस एक्टिविटीज, फालतू के काम भी नहीं होते। तो ये planning reduces overlapping and wasteful activity, आप इसको नोट कर लेंगे, है ना, वीडियो पॉज करके। उसके बाद अगर बात करें fourth, planning promotes innovative ideas. देखो Planning में भैया क्या है, Planning आप पढ़ चुके हैं कैरेक्टरिस्टिक्स में कि planning is an intellectual process. Intellectual process मतलब बुद्धि का काम है, दिमाग लगाने का काम है, सोचने का काम है, अकल का काम है। तो भैया Planning में आपको क्या करना पड़ता है, जब सोचते हैं तो आपके दिमाग में नए इनोवेटिव आइडियाज आते हैं। तो इससे क्या होता है कि नए तरीके मिल जाते हैं, कई बार नई सोच आ जाती है कि इस तरीके से भी काम को किया जा सकता है। उसके बाद Planning फैसिलिटेट्स डिसीजन मेकिंग। देखो आप जब प्लान कर रहे हैं तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होंगे, उन ऑप्शंस को आप क्या करेंगे, एनालाइज करेंगे, उन ऑप्शंस को आप क्या करने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, क्या फायदा होगा क्या नुकसान होगा। तो आपको रैशनल डिसीजन लेना होगा। रैशनल डिसीजन यानी होता है बुद्धिमानी, बुद्धिमानी वाला फैसला लेना होगा। तो Planning आपको अब जैसा प्लान होगा वैसा आप उसके अकॉर्डिंग आप डिसीजन लेंगे। तो Planning आपको मदद करता है कि आप अपने टारगेट के हिसाब से क्या कर सकें, डिसीजंस ले सकें। उसके बाद planning establishes standard for controlling. Planning जो होता है वो आपकी कंट्रोलिंग के लिए स्टैंडर्ड देता है। जैसे मान लो हमने प्लान किया था कि हमें हर महीने वन लैक्स यूनिट बनाना है, एक लाख यूनिट का प्रोडक्शन करना है, ठीक है। तो ये हो गया प्लान, ठीक है, ये हो गया आपका प्लान। अब मान लीजिए एक्चुअल हुआ आपने बनाया अस्सी हजार, ये एक्चुअल बनाया एक महीने में अस्सी हजार यूनिट्स बनाया, तो आप कंपेयर करेंगे कि प्लान कितना किया था और एक्चुअल कितना हुआ। अब ये बीस हजार यूनिट कम हुआ एक्चुअल में, ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स का कम हुआ, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, करेक्टिव मेजर्स लेंगे। इसके लिए इस मतलब ये क्यों ऐसे बीस, बीस हजार यूनिट्स कम बने, इसके लिए हम क्या करेंगे, करेक्टिव मेजर्स लेंगे। तो Planning क्या करता है, अगर Planning ही ना हो तो आप कंट्रोलिंग कैसे करेंगे, इसको कंपेयर करने के लिए, मतलब एक्चुअल परफॉर्मेंस को कंपेयर करने के लिए Planning क्या करता है, स्टैंडर्ड प्रोवाइड करता है। तो यही लिखा हुआ है कि controlling involves comparison of actual performance with predetermined standard, पहले से सोचा हुआ है। Planning provides standards against which actual performance is compared. ये स्टैंडर्ड है, ये एक्चुअल है, कंपेयर किया, जो डिफरेंस है उससे कंट्रोलिंग के थ्रू दूर किया जाएगा। तो आप इसको क्या कर लें, कॉपी कर लें, ठीक है। अब आगे चलते हैं।
अब आते हैं limitations of planning, यानी planning में क्या प्रॉब्लम्स हैं। देखो planning इंपॉर्टेंट है, लेकिन planning also have certain limitations और ड्रॉबैक्स, ठीक है। तो पहला, planning लीड्स टू रिजिडिटी। भैया देखो, मेथड्स को बता दिया जाता है कि इंप्लॉइज ये मेथड फॉलो करेंगे, उसमें कोई चेंज नहीं करना है। तो भैया जब चेंज नहीं करना है तो वो एक रिजिडिटी आ गई। Planning ऐसी होनी चाहिए जो टाइम के साथ सिचुएशन के अकॉर्डिंग उन, उसको क्या किया जा सके, मॉडिफाई किया जा सके, चेंज किया जा सके। मतलब भैया समय के हिसाब से उसको परिवर्तित किया जा सके, Planning ऐसी होनी चाहिए। उसके बाद planning may not work in dynamic environment. ये क्या बात है भैया, देखो आप फ्यूचर के बारे में Planning बनाते हैं, लेकिन मान लो फ्यूचर में चेंज आ गया। जैसे आपने अगर सोचा हो कि मैं जाके क्लासेस करूंगा अप्रैल से, और अप्रैल से लॉकडाउन हो गया मार्च से ही, तो आपका Planning डायनामिक एनवायरनमेंट में काम नहीं करेगा। कई बार होता क्या है कि फ्यूचर आप प्रेडिक्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन you can not predict future hundred percent with hundred percent accuracy. आप 100% एक्यूरेसी के साथ फ्यूचर प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। तो होगा क्या, आपकी Planning हो सकता है कि फेल हो जाए, और प्लान बना लिया इसका मतलब ये थोड़ी है कि सक्सेसफुल हो जाएंगे। फिर Planning रिड्यूसेस क्रिएटिविटी। देखो होता क्या है, ऑर्गेनाइजेशनल Planning यानी बड़े लेवल की Planning यानी स्ट्रेटेजिक Planning करता है टॉप लेवल मैनेजमेंट, और टॉप लेवल मैनेजमेंट कहता है कि मिडिल लेवल मैनेजमेंट और लोअर लेवल मैनेजमेंट तुम अपना दिमाग मत लगाना, जो बोला उतना करो, अपनी बुद्धि लगाने की जरूरत नहीं है। मतलब रेस्ट ऑफ द मेंबर्स का मतलब होता है रेस्ट ऑफ द मेंबर यानी middle and lower. Middle and lower level management को बोला जाता है कि जो हमने डिसाइड कर लिया है, जो टॉप लेवल ने डिसाइड कर लिया है, तुम उसको फॉलो करो, अपने बुद्धि का प्रयोग करने की जरूरत नहीं है। तो इससे क्या होता है, जब भैया आप बोल देंगे कि तुमको ये बोला है चुपचाप यही करो, तो भैया क्रिएटिविटी खत्म, मैं अपनी सोच लगा नहीं सकता, मैं अपना दिमाग लगा नहीं सकता, तो इट समटाइम्स रिड्यूसेस क्रिएटिविटी। उसके बाद अगले पॉइंट पे चलें, Planning इन्वॉल्व्स ह्यूज कॉस्ट। भैया ह्यूज कॉस्ट Planning में क्या होता है, देखो Planning में पैसा बहुत लगता है। क्यों? क्योंकि डेटा इकट्ठा करो, मार्केट सर्वे करो, ठीक है ना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग बुलाओ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक एक मीटिंग के लिए हर डायरेक्टर को कई बार पांच पांच लाख रुपए दिए जाते हैं। उसके अलावा प्रोफेशनल एक्सपर्ट्स, मान लीजिए आप कोई नई चीज लाना चाहते हैं तो उससे प्रोफेशनल एक्सपर्ट से आप सलाह लें, वो काफी अच्छी फीस चार्ज करते हैं। तो इस तरीके से Planning में कई बार बहुत ज्यादा पैसा लग जाता है। हमें यह देखना चाहिए कि Planning में जो खर्च लग रहा है वो Planning के फायदे से कम हो। मतलब मान लीजिए कि हमें प्लान मान लो सक्सेसफुल हो गया तो दो करोड़ का दो करोड़ मिलेंगे और Planning पे हमने पांच करोड़ खर्चे कर दिए, तो भैया ये तो गलत है, ये तो कोई बुद्धिमानी वाला काम नहीं है। आपने दो करोड़ आपको मिलना है और उस Planning पे आपने खर्च कर दिए, तो ये इकोनॉमिक Planning नहीं है। उसके बाद Planning is time consuming process. भैया Planning में समय लगता है और कई बार इतना समय लग जाता है कि उस वो अपॉर्चुनिटी ही खत्म हो जाती है। तो Planning में डेटा को एनालाइज कर, कलेक्ट करो, ठीक है ना, एनालाइज करो और इंटरप्रेट करो। कलेक्शन मतलब होता है इकट्ठा करना, एनालाइज मतलब होता है उसको समझना, और इंटरप्रिटेशन यानी होता है उसको उससे कंक्लूजन निकालना। कंक्लूजन निकालना इसका मतलब होता है समझना, और इसका मतलब होता है एकत्र करना। एकत्र करना यानी इकट्ठा करना। तो आप कई बार कंक्लूजन निकालते निकालते वो अपॉर्चुनिटी ही खत्म हो जाती है। उसके बाद planning does not guarantee of success. देखो भैया, आप जैसे आप स्टूडेंट हैं, आप हमेशा टाइम टेबल बनाते हैं। आप टेंथ में रहे होंगे तो आपने टाइम टेबल बनाया होगा, ट्वेल्थ में आए हैं तो भी आप टाइम टेबल बनाते होंगे कि मैं इतना पढ़ूंगा, आठ से दस घंटे डेली पढ़ूंगा और बहुत गजब का रिजल्ट लेके आऊंगा। लेकिन हर शाम को आप अपने आप को यह समझाने में सफल हो जाते हैं कि ये पढ़ाई मैं कल से करूंगा। तो भैया आपका प्लान सक्सेस क्यों नहीं होता? प्लान तो बहुत शानदार बनाया है आपने, unless the plans are translated into the action आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते। मतलब प्लान सफल तभी होगा जब उस पर काम किया जाएगा, बिना काम किए सिर्फ प्लान बना रहे हैं हम तो सक्सेसफुल नहीं हो सकते। उसके बाद आप इसको नोट करेंगे वीडियो को पॉज करके और हम आगे चलेंगे, ठीक है। अब आते हैं steps of planning process, very important. Steps in planning process मतलब Planning किस तरीके से की जाएगी, तो आइए समझते हैं। पहला है सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स। Planning का स्टेप नंबर वन, सबसे पहले ऑब्जेक्टिव्स को डिटरमाइन किया जाएगा। ऑब्जेक्टिव्स मतलब वो मंजिल, वो सपना जिसे हम पूरा करना चाहते हैं। डेस्टिनेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल एफर्ट्स मतलब where we want to reach, हम कहां पहुंचना चाहते हैं। तो पहला ऑब्जेक्टिव्स को डिटरमाइन करना। ऑब्जेक्टिव्स कैसे हो सकते हैं? जैसे हम ये कहें कि हम इस साल, अगले साल, एक साल के अंदर अपनी सेल्स को 25% बढ़ाना चाहते हैं। जैसे जियो है, मान लीजिए उसके दस करोड़ सब्सक्राइबर हैं, तो वो ये कहे कि मैं एक साल में दो करोड़ सब्सक्राइबर और जोड़ना चाहता हूं। तो ये सारी चीजें कहां पर आएंगी? सेटिंग द ऑब्जेक्टिव्स, यानी ऑब्जेक्टिव्स को डिटरमाइन करना। दूसरा डेवलपिंग प्रेमाइसेस। प्रेमाइसेस का मतलब होता है बेस। आप एक बेस बनाएंगे जिस बेस के बेसिस पर आप क्या करेंगे, Planning बनाएंगे। जैसे इसमें हो सकता है कि मार्केट की सिचुएशन क्या होगी, कॉम्पिटिटर कैसे रिएक्ट करेगा। भैया जियो ने बना बता दिया कि दो करोड़ सब्सक्राइबर हमें जोड़ने हैं, लेकिन एयरटेल को भी तो देखना पड़ेगा। एयरटेल के बेसिस पे भी करना पड़ेगा कि एयरटेल किस तरह से अपने प्लान्स में चेंज कर रहा है, ये भी देखना पड़ेगा। उसके बाद जब आपने प्रेमाइसेस बना लिया तो आप क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन कौन से ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। तो identifying alternative courses of action, आप ऑप्शंस को आइडेंटिफाई करेंगे जो भी ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल होंगे। जैसे अब मान लीजिए जियो ने क्या करना है, दो सौ दो करोड़ सब्सक्राइबर बढ़ाने हैं, तो उस, वो ये सोचेगा कि क्या मैं आ, डेटा रेट कम करके, मतलब उसके डेटा चार्जेस कम करके कस्टमर बढ़ा सकता हूं, या मैं कोई एक्स्ट्रा फैसिलिटी देके कस्टमर बढ़ा सकता हूं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसी तरीके से ऑप्शन चुनने पड़ेंगे। जैसे मान लीजिए आपको नाइन्टी परसेंट लाना है तो आपके पास ऑप्शंस हैं कि आप फेस टू फेस क्लास करें या ऑनलाइन क्लास करें। तो ये क्या है, ऑप्शंस हैं। उसके बाद इवेल्युएटिंग अल्टरनेटिव कोर्सेस, आपको उन जितने भी ऑप्शंस आपने चुने उनका इवेल्युएशन करना पड़ेगा। जैसे मैं इवेल्युएशन मतलब होता है सभी के पॉजिटिव पॉइंट्स और नेगेटिव पॉइंट्स को देखना। जैसे ऑनलाइन क्लासेस का आप और ऑफलाइन, मतलब आप फेस टू फेस क्लास करें तो उसके, अब फेस टू फेस की बात करें तो फेस टू फेस में फायदा ये होता है कि आपको उस टाइम पे अटेंड करना ही होता है, चाहे आपकी मर्जी हो या ना हो। दूसरा, वहां पर frequent test exam like situation में कर लिए जाते हैं, जबकि ऑनलाइन क्लासेस में क्या होता है, आपकी चॉइस आ जाती है कई बार, वहां पर आपको फिजिकली प्रेजेंट होने की जरूरत नहीं होती। दूसरा, टेस्ट वगैरह उतने बेहतर तरीके से कंडक्ट नहीं किए जा सकते। तो सभी ऑप्शंस के कुछ ना कुछ फायदे होंगे, सभी ऑप्शंस के कुछ ना कुछ नुकसान होंगे, इकोनॉमिक फायदे भी होंगे, स्ट्रेटेजिक फायदे भी होंगे। उसके बाद आपने ये कर लिया, एनालिसिस कर लिया, तो आप क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे बेस्ट अल्टरनेटिव को जो आपके ऑब्जेक्टिव के लिए मोस्ट सूटेबल होगा। पहले आपने क्या किया, इवैल्यूएशन, सबके पॉजिटिव देख लिए, सबके नेगेटिव देख लिए, तो उसमें से जो सबसे अच्छा होगा उसी को चुना जाएगा। उसके बाद क्या किया जाएगा, आपने चुन लिया तो उसके बाद क्या करेंगे, आप प्लान को इंप्लीमेंट कर देंगे। इंप्लीमेंट करने का मतलब होता है जो प्लान है उस पर काम शुरू हो जाएगा। जैसे आपने टाइम टेबल बना लिया, आपने ऑप्शन चुन लिया, तो क्लास देखनी भी तो पड़ेगी, तो क्लास आपने देखना शुरू कर दिया तो समझ लीजिए आपने प्लान को इंप्लीमेंट कर दिया। And the last one is follow up and action. Follow up and action मतलब हम देखेंगे कि प्लान सही सही में जिस जिस तरह से हम सोच रहे हैं उसी तरह से हो रहा है कि नहीं। जैसे मान लीजिए आपने सोचा था कि ऑनलाइन क्लास करेंगे तो बेहतर, तो आपने एक महीने बाद टेस्ट दिया लेकिन उससे आपको कोई ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं हुआ, तो ये क्या है, फॉलो अप एंड रिव्यू है। आप देखेंगे कि जिस तरह से आपने सोचा था वो सारी चीजें हो रही हैं कि नहीं। तो it is all about steps in planning. पहला है सेटिंग द ऑब्जेक्टिव्स, दूसरा डेवलपिंग द प्रेमाइसेस, तीसरा identifying alternative courses of action, fourth evaluating alternative courses, fifth selecting an alternative, sixth implement the plan and follow up and action. तो फॉलो अप एक्शन, तो this is all about steps in planning. दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर कर सकते हैं अपने क्लासमेट के साथ और कमेंट करके अपने फीडबैक्स जरूर दें। Thank you very much.